Good morning student, class twelfth political science. हमारा चैप्टर चल रहा था धर्म, और हमने धर्म के बारे में देखा था कि धर्म कहते किसे हैं, किस शब्द से ये बना है, ये सब चीज़ें। अब हमने जो कल धर्म और धर्म निरपेक्षता के बारे में पढ़ा था कि धर्म और निरपेक्षता क्या होती है, आज जो हम पढ़ रहे हैं वो है धर्म और नैतिकता, कि धर्म और नैतिकता क्या है। धर्म का मूल लक्ष्य मानव मात्र की सेवा करना है। धर्म अच्छे आचरण, करुणा, शील व अहिंसा पर बल देता है। यानी नैतिकता के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जो धर्म ने अपना रखी है, वो सब चीज़ें हम बता रहे हैं कि धर्म का मूल लक्ष्य क्या है कि मानव मात्र की सेवा करना और धर्म अच्छे आचरण करना, करुणा, शील व अहिंसा पर बल देता है। हम किसी भी प्रकार की हिंसा न करें, मन, वचन और कर्म से, है ना। तो ये सब चीज़ों पे धर्म बल दे रहा है। धर्म और राजनीतिक को का विवेकपूर्ण मिलन मानव कल्याण में साधक होता है। यानी धर्म, जैसे हमने कल बात करी थी कि अगर कई ऐसे राष्ट्र हैं जहाँ धर्म अपनी बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, है ना। तो अगर धर्म के साथ में राजनीति आती है और उनका विवेकपूर्ण यानी बुद्धि से अच्छे प्रकार से अगर कार्य किया जाए तो वो क्या करेगा, कल्याण का कार्य करेगा। जैसे आज हमारा राष्ट्र है, उसने निरपेक्षता, धर्म निरपेक्षता का जो मार्ग अपना रखा है। कई राष्ट्र हैं जिन्होंने अपना खुद का धर्म है कि इस धर्म के अनुसार कार्य करना है, आप उसी धर्म को अपना सकते हो, वही कार्य कर सकते हो। तो इस प्रकार से अगर हम धर्म को भी अच्छे से राजनीतिक में मिलाएं तो वह मानव का कल्याण करेगा। और हम धर्म को सिर्फ निरंकुश धर्म लगा के निरंकुश शासन व्यवस्था जैसा धर्म बना के रख ये राष्ट्र का धर्म है, यही आपको करना है, इस प्रकार आपको पूजा पाठ करना है, इस प्रकार, तो वो क्या करेगा, वह अशांति स्थापित कर देगा, मानव का कल्याण में बाधक हो जाएगा। तो इस प्रकार अगर ढंग से हम धर्म और राजनीतिक को रखें तो वह मानव के कल्याण के कार्य सिद्ध होगा। सभी धर्मों में सामान्य विश्वास व मूल्य एक जैसे होने के बावजूद वे अभी तक एक धरातल पर आने को तैयार नहीं है। देखो, सभी जब हम धर्म के बारे में पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा आपको कि सभी धर्म में एक प्रकार के मूल्य हैं और एक प्रकार का ही विश्वास है। जैसे मैंने आपको कल भी कहा था कि हम सारांश देखें तो सब धर्म यही कहेगा कि आप मानव के ऊपर दया की भावना रखो, आपका जो कर्तव्य है वही आपका धर्म है। तो अगर हम सभी धर्मों का देखें तो सभी धर्मों के यही मूल्य हैं कि सभी एक धरा पर आने के लिए तैयार नहीं हैं। सभी धर्मों के एक ही मूल्य और विश्वास होने के बावजूद भी हम कह रहे हैं कि हिंदू धर्म ये है, इस्लाम धर्म ये है, परंतु उनके धर्म जो मूल्य है वो एक समान है, विश्वास भी एक समान ही है। वही एक कह रहा है इस्लाम धर्म है, चाहे सिख धर्म है, चाहे हिंदू धर्म है, ईसाई धर्म है, सभी यही कह रहे हैं कि मनुष्य का कर्तव्य दूसरे के ऊपर दया, ये सब चीज़ें ही हमारा धर्म का हिस्सा है। परंतु फिर भी हम एक जगह आने के लिए तैयार नहीं हैं। सत्य व नैतिकता को देश व काल की परिनिधि में नहीं विभाजित किया जा सकता। नैतिक सत्य सभी धर्मों के में प्रेम, करुणा, दया व भावना का संदेश देता है। अगर हम नैतिकता की बात करें तो सभी धर्म में एक ही बात है, सत्य, प्रेम, करुणा, दूसरों के प्रति दया, इस प्रकार की भावनाओं की बात कही गई है। अब देखिए धर्म और राजनीति। अब धर्म और राजनीति के बीच में क्या संबंध है उसके बारे में हम बात करेंगे। प्राचीन काल से ही धर्म और राजनीति अथवा राजनीति और धर्म का गहरा संबंध रहा है। जब जब धर्म व राजनीति का नकारात्मक मिलन हुआ है तब तब राजनीतिक ने धर्म का दुरुपयोग किया है। हाँ, आज राजनीति है में हम धर्म की अगर बात करते हैं और उसका सदुपयोग, जैसे अभी हमने हमारे पिछला जो अभी दो मिनट पहले मैंने आपको बात बताई थी धर्म और नैतिकता में, कि अगर उनका सही नैतिकता से उनका मिलन हो रहा है धर्म और राजनीति का, विवेकपूर्ण तरीके से हम बुद्धि से उसको देख रहे हैं, तब तो वो क्या होगा, मानव के कल्याण के लिए सहायक होगा। परंतु अगर हम उसमें क्या हो, नकारात्मक हो जाए कि भाई हमारा ये धर्म है, कट्टरता की हम बात करने लग जाए, तो वहाँ पे क्या होगा, राजनीति क्या करेगी, धर्म का दुरुपयोग करेगी। नहीं तो वो क्या करेगी, धर्म का सदुपयोग करेगी। और नहीं तो अब क्या कर रही है, नकारात्मक उनमें आपस में मेल जोल है तो वो दुरुपयोग करेगी। विगत जैसे हम कहते हैं ना, सांप्रदायिक दंगे हो रहे हैं, है ना, धर्म के नाम पे लोगों को भड़काया जा रहा है, आपस में लड़ाया जा रहा है, मारा जा रहा है, तो ये सब चीज़ें क्या है, नकारात्मक ही है, है ना। आज लोग अपनी लालच को पूरा करने के लिए कि मेरे को कुर्सी मिल जाए, मुझे वोट मिल जाए, उसके लिए वह एक धर्म के लोग दूसरे धर्म को भड़का रहा है, एक धर्म के लोग दूसरे धर्म के ऊपर कह रहे हैं कि नहीं, उनको आपस में मिलके और फिर भी हमारा धर्म ऊँचा है, तुम्हारा नीचा है, इस प्रकार की बात करके और क्या कर रहा है, दुरुपयोग कर रहा है राजनीतिक धर्म का, ठीक है ना। विगत लगभग 2000 वर्ष का इतिहास धर्म के नाम पर अनेक बार रक्त रंजित हुआ है, है या नहीं? आप देख लो, आपने हिस्ट्री में भी देखा होगा कई बार कि धर्म के नाम पर आपस में लोग लड़े हैं, झगड़े। हमारे भारत में देखिए आप कितने सांप्रदायिक दंगे हुए हैं। क्या था वो, सांप्रदायिक को लेके, धर्म को लेके आपस में लोग लड़े और फिर क्या हुए, मरे। चाहे वो किसी भी धर्म, चाहे किसी भी संप्रदाय का हो, पर मरने पे नुकसान नहीं हुआ। तो इस प्रकार उन्होंने क्या किया, जो राजनीतिक के जो लोग हैं उनको धर्म से कोई मतलब नहीं है, वो अपना लालच पूरा करने के लिए धर्म को बीच में आड़ बना लेते हैं और अपने जो लालच है या अपना जो भाई कह सकते हैं हम अपना कार्य पूरा करते हैं और धर्म को बीच में ले लेते हैं, और जो बेचारे लोग हैं दूसरे निर्दोष वो मारे जाते हैं।
राजनीति का मूल तत्व है नीति के अनुसार शासन करना। नीति एवं संकल्पना होती है जो नैतिक मूल्यों और श्रेष्ठ धार्मिक मान्यताओं द्वारा पोषित होती है। भाई अगर हम सही बात करें तो राजनीतिक का मूल तत्व क्या है कि नीति के अनुसार जो नीति बनी हुई है, चाहे नीति अपन कहते हैं ना भाई नीति क्या कहती है, नीति यही कहेगी जैसे जो मानव कल्याण के लिए जो बातें हो रही है या जो हमारे हमारे जो पारंपरिक जो व्यवस्था बनी हुई है या उस नीति के अनुसार हम कार्य करेंगे, ठीक है ना। अब नीति व संकल्पना है जो नैतिक मूल्यों और श्रेष्ठ धार्मिक मान्यताओं द्वारा पोषित है। अब हम बात करें कि भाई नीति क्या है, तो नीति का नियम है। नीति यानी जो पृथ्वी पर जो नियम बनाए गए हैं। अब हम बात करते हैं कि नीति है क्या, तो जो नैतिक मूल्य हैं, जो हमारे आदर्श हैं, उनको काम में लेते हुए हम धार्मिक मान्यताओं द्वारा पोषित होती है। अब वो धार्मिक मान्यताएँ अगर हम जैसे सभी धर्मों में है कि हमें दूसरे इंसान के प्रति दया की भावना रखनी चाहिए, करुणा की भावना रखनी चाहिए, अहिंसा हिंसा नहीं करनी चाहिए, अहिंसात्मक होना चाहिए। तो ये सब क्या है, नीति है। जो भाई जैसे चाहे आज जानवर है किसी है, तो सभी धर्म यही कहता है कि आप इसके ऊपर हिंसा मत करो, अहिंसा की भावना रखो। तो इस प्रकार हम राजनीतिक का मूल तत्व नीति के अनुसार शासन करना है। नीति के अनुसार यानी सभी को सम्मान देखना, किसी भी धर्म को आड़ लेके अपने लोभ लालच पूरा न करना, है ना, किसी भी धर्म की आलोचना न करना, इस प्रकार कार्य करना चाहिए। अब जब धर्म में आबंडर व स्वार्थी प्रवृत्ति बलवर्ती हो जाती है तो मनुष्य उसके लक्ष्य में से भ्रमित कर देती है। अब क्या हुआ, अब जैसे कोई धर्म है, अगर हम धर्म की बात करें, जैसे किसी ने कोई धर्म बना लिया और वो धर्म चला, है ना, अब उसमें क्या आ गए, आबंडर आ गए, दिखावा आ गया, स्वार्थी अपने लालच को पूरा करने के लिए, अपने आप को बड़ा बनाने के लिए इस प्रकार की वो धर्म कार्य करने लगा। जैसे आज कोई भी धर्म का पतन हुआ है, आप हिस्ट्री उठा के देखिए तो पहले धर्म चला जब वो सही लक्ष्यों को लेकर चल रहा था, नीति के अनुसार चल रहा था, तो धर्म का क्या हुआ, विकास हुआ। फिर हमने क्या किया, उस धर्म में हमारे आबंडर अपना लिए कि भाई ये पूजा करो, ये ऐसे करो, ऐसे करो, और अपने स्वार्थ को अपना लिया, तो वो क्या होगा, उसका पतन होगा, लोग क्या हो जाएँगे, भ्रमित हो जाएँगे। मनुष्यों को स्वयं लक्ष्य से भ्रमित कर देती है। जिस लक्ष्य था उसका धर्म का कि ये मानव कल्याण करना है, परंतु उसने आबंडर अपना लिए तो वो क्या हो गया, मानव कल्याण की जो उसकी भावना थी तो उससे भ्रमित हो गया, वो पद भ्रष्ट हो गया। धर्म व्यक्तिगत होता है, उसे बाहरी रूप से थोपना मानवता के लिए हानिकारक है। आज जैसे मुझे किस धर्म को अपनाना है, किस धर्म के अनुसार कार्य करना है, वो मैं अपना व्यक्तिगत पर्सनल मैटर है। अब ऊपर से जो कोई थोपा जाएगा नहीं आप तो इसी धर्म को अपनाएँ, तो वो चीज़ क्या होगी, गलत है। धर्म और राजनीति का विवेक पूर्ण मिलन मानव कल्याण में साधक होता है, जबकि इनका अविवेक पूर्ण मिलन दोनों को भ्रष्ट कर देता है। अभी थोड़ी देर पहले बात करी थी, अगर धर्म और राजनीति, अगर राजनीतिक में धर्म आ गया है और वो तरीके से, से बुद्धि से हम कार्य कर रहे हैं तो वो क्या होगा, मानव कल्याण के लिए सहायक है। परंतु उसमें हम सिर्फ भ्रष्टाचार लाने के लिए, लोभ लालच को पूरा करने के लिए करेंगे तो धर्म की भी क्या होगी, अवहेलना होगी और राजनीतिक भी क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी, वो भी भ्रष्ट हो जाएगी। धर्म और राजनीति के दायरे अलग-अलग होते हैं, परंतु दोनों की जड़ें एक हैं। धर्म एक अलग चीज़ है, राजनीतिक एक अलग चीज़ है। हम कहते हैं कि हमें राजनीतिक में धर्म से तटस्थ रहेंगे, है ना, उसे नहीं मिलाएँगे, परंतु दोनों की जड़ें एक होती है। कैसे? देखिए, आज मानव है, है ना, आज जैसे हम किसी भी संप्रदाय के रहने वाले लोग हैं या हम किसी भी समाज में रह रहे हैं, तो वहाँ जैसे शासन व्यवस्था है तो वहाँ कहीं ना कहीं आके ये बात आ जाती है कि इस धर्म के लोग इस प्रकार कार्य करें, धर्म के प्रचार प्रसार को लेके देख लीजिए, किसी भी तरह से लेके देख लीजिए, तो वो एक उसके अंदर बात आई जाती है और धर्म के नाम पर लोग बात करे बिना रहेंगे नहीं और फिर आपस में मनमुटाव इस प्रकार की बात हो जाती है। नीतिगत धर्म व धर्मप्रद राजनीति का अनुगम विश्व शांति की व्यवस्था के लिए अभिप्राय है। यानी हमारा धर्म क्या होना चाहिए, नैतिकता से जुड़ा होना चाहिए। नैतिकता क्या होती है, अभी हमने बात करी थी भाई दया, धर्म, अहिंसा, इस प्रकार की बात होना चाहिए। और धर्मप्रद राजनीति का अगर वह नैतिकगत धर्म अगर राजनीतिक में आता है तो वो क्या होगा, विश्व के लिए शांति व्यवस्था स्थापित करेगा, तो वो क्या रहेगी, वो हमारे विश्व के लिए सही रहेगा। अब है धर्म और अहिंसा। क्षमा, दया, करुणा, सत्य, कर्म निष्ठ, कर्तव्य निष्ठा और ईमानदारी, अहिंसा दोनों धर्म के आधार तत्व हैं। यानी सभी धर्मों में इस प्रकार की बात कही गई है कि आप किसी को क्षमा कीजिए, दया की भावना रखिए, सत्य बोलिए, अपने कर्तव्य का पालन कीजिए, ईमानदारी से रहिए, ये सभी क्या है, धर्म के आधार तत्व हैं। और अहिंसा भी है, ये आपको पता ही है। धर्म और राष्ट्रीयता, धर्म सर्वोपरि है, राष्ट्र की सुरक्षा, राष्ट्र का विकास, इसकी एकता और उन्नति में ही सभी का हित है। अब देखिए, हम कहते हैं ना कि राष्ट्र धर्म, तो जब हम धर्म, हमारे धर्म को राष्ट्रीयता के समर्पित कर देते हैं तो राष्ट्र की सुरक्षा, विकास, ये सब करना हमारी क्या जाती है, जिम्मेदारी होती है। उस समय हमारे राष्ट्र धर्म ही हमारा धर्म होता है। हमारा कोई मत, भाषा, मान्यता, धर्म राष्ट्र से ऊपर नहीं हो सकता है। हम इस प्रकार की बात कर ले कि नहीं, हमारा राष्ट्र ही हमारा धर्म है। हमारे लिए ये नहीं कि हम ये भाषी हैं तो हमारी भाषा हमारे लिए ऊपर है, हमारा धर्म ऊपर है, हमारा संप्रदाय ऊपर है, ये नहीं। हमारा राष्ट्र ही सर्वोपरि है और वही हमारे लिए सब कुछ है तो उसे हम क्या कहेंगे? राष्ट्र धर्म कहेंगे। भारतीय संस्कृति में धर्म की संकल्पना। अब भारतीय संस्कृति में धर्म को किस प्रकार माना गया वो देखिए। धर्म भारतीय संस्कृति और दर्शन की प्रमुख संकल्पना है। धर्म शब्द की उत्पत्ति ध्री धातु से हुई है। देखो ये एक नंबर का क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखिएगा आप। किससे हुई है? ध्री धातु से हुई है, जिसका मतलब होता है धारण करना। भारतीय संदर्भ में धर्म के विभिन्न अर्थ हैं, जिनमें कर्तव्य प्रमुख है। कर्तव्य, अहिंसा, न्याय, सद्गुण और सदाचार्य। यानी भारतीय जो संस्कृति है उसमें धर्म में किनको किनको माना गया है? कर्तव्य को माना गया है, अहिंसा को माना गया है, न्याय को माना गया और सद्गुणों को और सदाचार को माना गया है। तो भारतीय संस्कृति में धर्म महत्वपूर्ण है। धर्म त्रिधातु से बना है, जिसका अर्थ होता है धारण करना। और हमारे धर्म में किसे किसे महत्वपूर्ण माना है? कर्तव्य, अहिंसा, न्याय, सद्गुण और सदाचार को। भारत में धर्म का संबंध साधना पक्ष व आचार पक्ष से है, जिसका लक्ष्य आत्मा का उत्थान करना है। अभी यह भारत संस्कृति की अगर हम बात करते हैं तो हमारे यहाँ जो धर्म का किसे माना है कि एक तो आत्मा का उत्थान हो और साधना करें, इस प्रकार हमारे यहाँ धर्म में बात कही गई है। अब देखिए, गीता में सभी धर्मों को भक्ति के उचित मार्ग के रूप में स्वीकार किया गया है। मनुस्मृति में धर्म के दस लक्षण यथा धैर्य, क्षमा, संचय, चोरी न करना, स्व इच्छा, स्वच्छता सॉरी स्वच्छता, इंद्रियों को वश में रखना, बुद्धि, विद्या, सत्य और क्रोध न करने का उल्लेख किया गया है। देखो गीता में जैसे अभी हमारा आएगा अलग अलग हम जब धर्म के बारे में पढ़ेंगे, गीता में जो सभी धर्मों के भक्ति के उचित मार्ग के रूप में स्वीकार किया गया। गीता ये नहीं कहती कि आप इस धर्म को अपनाओ, गीता ऐसे कहती है कि आप किसी भी धर्म को अपनाओ और उस मार्ग को अपना के और अच्छे से अच्छा उस धर्म को अपना के कार्य करो। गीता में ये कहा गया है। अब मनुस्मृति, इसमें ना धर्म के दस लक्षण बताए हैं, कौन कौन से। क्षमा करना, संचय, संचय क्या होगा? संचय होगा कि अच्छी चीज़ों का संचय करना, ठीक है ना, चोरी न करना, स्वच्छता से रहना, साफ सुथरा, इंद्रियों को वश में करना, बुद्धि, विद्या, सत्य और क्रोध न करना आदि के उल्लेख किए गए हैं। इस प्रकार देखिए हमने धर्म के बारे में कुछ बातें देखी है और और भी काफ़ी बड़ा है धर्म का टॉपिक तो जो अगली, अगला जो इसका है धर्म के, जैसे भारतीय धर्म भारतीय दर्शन शास्त्र या यूनानी दर्शन शास्त्र, इन सब के बारे में, जैसे इस्लामी का, ईसाई सब के बारे में हम पढ़ेंगे तो उन सब के बारे में हम अगली क्लास के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए।